हेलो जी, नमस्ते, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। फिर से एक नई व्लॉग में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो जी, वीडियो की शुरुआत हो रही है रविवार की शाम से। तो मैंने यहाँ पे एक केक बनाई थी रविवार की शाम को, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी मैं शेयर कर दूँ। सबसे पहले तो मैंने लिया है हाफ कप के करीब तेल, उसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है चीनी। चीनी को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर ली थी। उसके बाद तेल और चीनी को जो है ना बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि इसका ना थोड़ा सा क्रीमी क्रीमी जैसा हो जाए चीनी और तेल। ये देखिए इस तरह की होना चाहिए, तभी ना केक बहुत अच्छा बनता है। ये वेज केक है, बहुत सिंपल सा केक है, बना रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी मैं शेयर कर दूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी के करीब मैदा, और सिर्फ मैदा मैदा ना मुझे थोड़ा सा ये लगता है बेटे को देने में ना थोड़ा सा मतलब वही हो जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे मिक्स कर दिया है थोड़ी सी चावल का आटा। तो एक कटोरी मैंने मैदा लिया है और एक कटोरी मैंने चावल का आटा लिया है। उसके बाद छान लिया है मैंने दोनों को। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे दिया है एक चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर और हाफ चम्मच मैंने दिया है बेकिंग सोडा। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैंने दूध भी लिया है एक कप। दूध डाल के ये जो केक का बैटर है उसको मैं बना लूँगी। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के मैं बनाती जाऊँगी। तो जी देखिए ये केक का जो बैटर है ना वो रेडी हो चुका है, कुछ इस तरह की बना है। उसके बाद मैंने केक का टीन ले लिया है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से पूरे टीन में ना अच्छे से मैं लगा दूंगी। उसके बाद यहाँ पे मैं मैदा थोड़ा सा डाल दूंगी, तो केक ना चिपकता नहीं है मैदा और तेल डालने से। तो बटर पेपर होता है तो बटर पेपर भी दे सकते हो, लेकिन मेरे पास बटर पेपर है नहीं है तो मैंने इसलिए मैदा और तेल को ही दे दिया है। उसके बाद ये केक का जो बैटर है वो मैं यहाँ पे डाल दूँगी। और केक जो है ना मैं ओवन में बनाने वाली हूँ। ओवन को मैंने पहले ही 10 मिनट पहले ही प्री हीट कर लिया है।
कल बेटे का स्कूल है तो स्कूल के टिफ़िन में भी ये केक हो जाएगा शॉर्ट ब्रेक के लिए, इसलिए भी मैं बना रही हूँ। और मेरे हाथ का जो केक है ना वो, वो मेरे बेटे को काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और केक बनाने के चक्कर में जो है ना पूरा किचन गंदा हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने केक टिन को दे दिया है ओवन के अंदर। अभी मैं ओवन को 180 180 डिग्री में डालूंगी और टाइमर जो है उसका मैं 20 मिनट रख रही हूँ। 20 मिनट के बाद ये केक बनके तैयार हो जाएगा।
तो ये देखिए ट्वेंटी मिनट के बाद हमारे केक जो है ना बहुत अच्छे से बन के तैयार हो चुका है और बहुत अच्छे से फूल के भी आया था और बहुत ज़्यादा फफली हुआ था, बहुत ज़्यादा टेस्टी हुआ था तो खा के बहुत अच्छा लगा।
चीनी और तेल को जब हम फेंटते हैं ना, उससे जो है केक आपका बहुत अच्छे से फूल के आते हैं, साथ में जो है आपका केक बहुत ज़्यादा ये होता है, फफली होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा एक पीस आप लोगों को कट के भी दिखा देती हूँ अंदर की साइड में कैसा हुआ है। तो ये देखिए एकदम बहुत अच्छे से फूला हुआ है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हुआ था केक। उसके बाद मैं मिल रही हूँ आप लोगों को सीधा नेक्स्ट डे मॉर्निंग मतलब आज सुबह का ये वीडियो है। मुँह में ब्रश लेके आ गई हूँ और ब्रश लेके यहाँ पे रात का जो भी बर्तन मैंने धो के रखा है उसको अपनी अपनी जगह में रख दूँगी। तो सुबह डेली सुबह मेरी ना ऐसे ही होता है, मुँह में ब्रश लेके किचन में आती हूँ और आने के बाद जो भी बर्तन मैं धुल के रखती हूँ रात को उसको मैं अपनी अपनी जगह में रख देती हूँ।
अभी सुबह के साढ़े पाँच बजा हुआ है और आज हस्बैंड जाएँगे, आपका सात बजे जाएँगे। तो मैं उठी थी साढ़े पाँच बजे, अभी तो साढ़े पाँच से कुछ ज़्यादा हो गया होगा टाइम। तो मैं ब्रश करके आ गई, मुँह धो के आ गई। तो यहाँ पे मैंने अपने लिए बिठाया है गर्म पानी, साथ में मैंने यहाँ पे दाल निकाल लिया है, थोड़ा सा अरहर की दाल था और थोड़ा सा मिक्स दाल था, थोड़ा थोड़ा ही था इसलिए मैंने दोनों दाल को ना मिक्स कर दिया है। दाल को मैंने धो दिया है, उसके बाद कुकर में मैंने डाल दिया है। अभी यहाँ पे नमक और हल्दी डाल के बॉईल होने के लिए मैं रख दूँगी और जब तक बॉईल होता है तब तक मैं तो ये पानी पी लूँगी दो मिनट बैठ के। उसके बाद मैंने आटा भी गूँथ के नहीं रखा है तो मुझे आज आटा भी गूँथना है। किसी ने मुझे कहा था कि एक बार ना किसी ने मुझे कमेंट किया था कि रात को आटा गूँथ के नहीं रखना चाहिए। एक्चुअली मेरा भी मन नहीं होता है कि रात को मैं आटा गूँथ के रखूँ, लेकिन सुबह इतना टाइम नहीं होता है कि आप सब कुछ एक साथ करो, तो इसलिए थोड़ा सा जो है ना मैं रात को ही कुछ कुछ करके रख देती हूँ। लेकिन कल रात को सोते, मतलब कल संडे था ना, तो हम लोग टीवी देख रहे थे, तो इसलिए थोड़ा सा लेट हो गई, मैं आटा गूँथ के नहीं रखी, वरना मैं आटा गूँथ के रख देती क्योंकि सुबह मुझसे आटा गूँथा नहीं जाता है। सब्ज़ी वगैरह तो मैं काट लेती हूँ, लेकिन आटा वगैरह गूँथना ना मुझे बहुत ज़्यादा आलस आता है सुबह के टाइम में। तो दाल मेरी बॉयल हो चुका था, तो अभी मैं यहाँ पे रोटी बना रही हूँ। फ़िलहाल ये मैं हस्बैंड का टिफ़िन बना रही हूँ, बेटे जाएंगे आठ बजे और मुझे ही आज उसको स्कूल छोड़ने जाना है। तो अभी हस्बैंड निकलने ही वाले हैं, अभी साढ़े छः के करीब हुआ होगा, तो वो उठ गए हैं, वो ब्रश करेंगे, सेविंग करेंगे, नहाएंगे, तब तक जो है मेरी दाल मतलब तड़का लगाना और ये रोटी बनाने का जो काम है वो हो जाएगा। उसके बाद मैं बेटे को उठा दूँगी, उसको भी रेडी कराना है। फ़िलहाल तो बस जल्दी जल्दी यहाँ पे मैं अपने हस्बैंड का टिफ़िन रेडी कर रही हूँ।
वैसे हस्बैंड ने मुझे रात को मना ही किया था कि कल सुबह जो है टिफ़िन मत बनाना, क्योंकि वो सात बजे जाएँगे तो उनको लगता है कि मैं जल्दी उठूँगी और वो फिर वही होता है, हड़बड़ी हो जाता है थोड़ा सा। तो इन्होंने मना ही किया था कि सुबह टिफ़िन मत बनाना, लेकिन मुझे ही अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि वो दिन भर के लिए निकल जाते हैं। अभी जाएँगे सात बजे, फिर शाम को आएँगे साढ़े पाँच छः बजे, पूरे दिन घर पे नहीं रहते, तो थोड़ा तो मेहनत मैं कर ही सकती हूँ ना। तो मैंने उनको कहा है इतना तो मैं कर ही सकती हूँ कि मैं पाँच, साढ़े पाँच बजे उठ के आपका जो टिफ़िन है वो मैं बना सकती हूँ, तो टेंशन मत लो। लेकिन उनका ये रहता है कि तुम्हारी नींद कहीं ख़राब ना हो जाए, ये वो ना ये सोचते हैं, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता है। उस दिन भी जैसे लेट हो गया, पिछले वाले व्लॉग में आप लोगों ने देखा ही होगा, मैं उनका टिफ़िन नहीं बना पाई थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था। तो आज जो है इसलिए मैंने साढ़े पाँच बजे ही उठ गई थी। तो अभी ये रोटी जो है बन के तैयार हो चुका है। अभी मैं दाल को तड़का लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने दे दिया है सरसों का तेल मैंने डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे सूखी लाल मिर्च, आपका थोड़ी सी जीरा और साथ में प्याज और लहसुन का तड़का लगा दूंगी दाल में।
और आजकल जैसे दिन लंबा हो गया है ना, तो थोड़ी सी राहत भी मिलती है किचन में, क्योंकि ठंडी के दिन में ये होता था कि जल्दी जल्दी से बनाना है और टाइम कैसे चले जाते हैं ना पता भी नहीं चलता था कि पाँच बजे मुझे उठना पड़ता था ठंडी के दिन में। पाँच बजे उठती हूँ तभी जाके सात बजे उन लोगों का टिफ़िन रेडी होता है। लेकिन अभी छः बजे भी उठती हूँ ना तो टिफ़िन इन लोगों का रेडी हो ही जाते हैं। लेकिन आज हस्बैंड को जल्दी जाना है इसलिए मैं साढ़े पाँच बजे उठी हूँ। लेकिन अगर वो आठ बजे जाते बेटे के साथ तो मैं छः बजे के करीब ही उठती। तो यहाँ पे देखिए दाल भी बन के तैयार हो चुका है, उनके टिफ़िन में मैंने भर दिया है। साथ में ये रोटी भी उनके टिफ़िन में मैंने भर दिया है और उनको मैंने बीच में चाय बना के भी दे दिया है। तो वो अभी चाय पी रहे हैं और उनका टिफ़िन मैं यहाँ पे पैक कर रही हूँ। अभी जो है वो जाएंगे, उनके जाने के बाद मैं बेटे को उठा दूँगी। तो जी हस्बैंड जा चुका है ऑफिस, उनके जाने के बाद मैंने बेटे को उठा दिया है, वो कर रहा है ब्रश और मैं उसके लिए यहाँ पे टिफ़िन बना रही हूँ। और आज उसके टिफ़िन में मैं देने वाली हूँ ये एग रोल, साथ में जो कल शाम को मैंने केक बनाई थी वो केक डाल दूँगी उसके टिफ़िन में शॉर्ट ब्रेक के लिए, साथ में थोड़ी सी ग्रेप्स डाल दूँगी। तो बस उसका टिफ़िन बन के रेडी हो जाएगा। अभी वो ब्रश कर रहा है और जैसे कि अभी हस्बैंड नहीं है ना, जैसे हस्बैंड रहता है तो ब्रश वगैरह जो है वो ही कराता है, लेकिन वो नहीं रहने से मुझे थोड़ा सा किचन में भी आना पड़ता है, उसको भी देखना पड़ता है ना, तो वो ना ब्रश करने में थोड़ा सा लेज़ी होता है, पर ब्रश करने में वो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। कोई ना कोई उसके पास रहना ही चाहिए, तभी उसका ब्रश जो है ना जल्दी जल्दी से कर लेते हैं। जैसे आज मैं किचन में हूँ ना तो इसलिए वो बार बार मेरे पास आ रहे हैं, उसका ब्रश हो ही नहीं रहा था। कम से कम उसको ना दस पंद्रह मिनट लगता है ब्रश करने में, बल्कि
पाँच मिनट में भी ब्रश करना हो हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। उसको दस पंद्रह मिनट चाहिए ब्रश करने में।
तो बेटे का ब्रश ब्रश करना, मुंह धोना हो गया है, उसको मैंने पानी दे दिया है पीने के लिए। तब तक जो है मैं यहाँ पे उसका टिफ़िन पैक कर रही हूँ। तो टिफ़िन में ये जो एग रोल बनाए हैं वो दे दूँगी और साथ में तीन पीस जो कल शाम को मैंने केक बनाई थी, तीन पीस मैंने केक रख दिया है, एक एक्स्ट्रा पीस मैंने रख दिया है क्योंकि जब केक वगैरह लेके जाते हैं ना, साथ में बैठ के खाते हैं, बच्चे हैं तो कोई कोई मांगता भी है, तो इसलिए मैंने तीन पीस रख दिया है। मैंने बोल दिया है कि अगर कोई मांगता है तो थोड़ा सा दे देना खाने के लिए, इसलिए उसके बाद मैंने थोड़ी सी ग्रेप्स भी रख दिया है और बस। और साथ में उसका जो पानी का बोतल है, पानी भी मैं भर दूंगी बोतल में। और मेरी आवाज़ ना थोड़ी सी आप लोगों को आज ख़राब लगेगा क्योंकि दो दिन से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई थी, इसलिए क्योंकि मुझे खांसी हो रखा है और खांसी से जो है ना मेरी गला थोड़ी सी ख़राब हो चुका है, बोलने में ना मुझे थोड़ी सी तकलीफ़ हो रहा है, फिर भी मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ, लेकिन आवाज़ जो है मेरी इतनी क्लियर नहीं होगा। तो जी हाँ, तो उसका टिफ़िन हाँ मैंने बैग में भर के दे दिया है, पानी का बोतल भी भर के दे दिया है। अभी उसको मैं नाश्ता देने वाली हूँ और नाश्ते में ये जो चौकोस है वो मैं दूध के साथ दे दूँगी खाने के लिए। तो बस बेटे को मैंने दे दिया है नाश्ता करने के लिए। उसके बाद मैं रेडी हो चुकी हूँ, तो थोड़ा सा हेयर को कॉम कर लूँगी और थोड़ा सा क्रीम लगा लूँगी क्योंकि मैं उसको छोड़ने जा रही हूँ ना स्कूल में, तो ऐसे ही जाना थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है दिखने में, तो इसलिए मैंने सोचा थोड़ा को हेयर को थोड़ा सा ठीक कर लेती हूँ और थोड़ा सा क्रीम वगैरह लगा लेती हूँ जब तक वो नाश्ता कर लेते हैं, मैं रेडी हो जाती हूँ। उसके बाद बेटे को रेडी करा दूँगी। तो जी बेटे को स्कूल में छोड़ के आ चुकी हूँ। आने के बाद मैंने चाय भी पी लिया है। चाय मैंने नहीं पिया था तो आराम से बैठ के जो है ना बीस पच्चीस मिनट मैंने आराम से बैठ लिया है, चाय वगैरह पी लिया है। उसके बाद लग गई हूँ अपने घर के कामों में और अभी यहाँ पे सोफ़ा को ठीक कर रही हूँ। उसके बाद जो डस्टिंग वगैरह है वो मैं कर लूँगी, बेड वगैरह ठीक करना है वो भी मैं ठीक कर लूँगी। और आज जैसे मंडे है ना तो आज मुझे कपड़े नहीं धोना है, तो जब कपड़े नहीं धोती हूँ ना तो मुझे ऐसा लगता है ना काम बहुत कम है आज, मुझे ऐसे वाले फीलिंग आते हैं। तो बस यहाँ पे डस्टिंग मैंने कर लिया है, बेड वगैरह भी ठीक कर लिया है। अभी पूरे घर में मैं झाड़ू लगा लूँगी। और अभी जैसे दिन लंबा हो गया है ना, काफ़ी लंबा हो चुका है, तो एक डेढ़ घंटे में जो है ना सारे घर के काम हो ही जाते हैं। जो ये क्लीनिंग वगैरह का जो काम है वो आपका एक डेढ़ घंटे के अंदर हो ही जाते हैं। तो
मैं बेटे को छोड़ के आ गई, कितने साढ़े आठ बजे आ गई। उसके बाद मैं चाय वगैरह पिया। नौ बजे के बाद ही मैं घर के कामों में लग गई और जो है एक घंटे के अंदर मेरे सारे काम फिनिश हो गया है। बाहर में भी मैंने पौधों में पानी डाला है, बाहर का एरिया भी मैंने झाड़ू लगाया है। उसके बाद ही मैं अंदर आ गई थी और बेड वगैरह ठीक किया। उसके बाद जो किचन में बर्तन पड़े हुए थे सुबह के, वो बर्तन भी मैंने धोए हैं, किचन भी मैंने साफ़ कर लिए थे। तो बस और लास्ट में जो है झाड़ू और पोछा लगाने का ही काम रहता है। तो अभी फ़िलहाल मैं तो झाड़ू लगा रही हूँ। झाड़ू लगाने के बाद मैं पूरे घर में पोछा लगाऊँगी और उसके बाद जो है मैं नहाने के लिए चली जाऊँगी। तो जी देखिए, यहाँ पे मैं नहा के आ चुकी हूँ और सुबह का जितने भी काम है सब कुछ ख़त्म हो चुका है। तो ये डस्टबिन धोना था मुझे तो नहाने के टाइम में वो डस्टबिन मैंने धो दिया है और धूप में डाल दिया है सुखाने के लिए। और आज जैसे सोमवार है तो मैंने अपने बालों को धो दिया है। हफ़्ते में दो दिन ही मैं अपने बाल धोती हूँ, तो एक सोमवार के दिन और एक शुक्रवार के दिन। तो दोनों, ये दो दिन ही मैं अपने बालों को अच्छे से धो देती हूँ। और उसके बाद जो है मैं किचन में जाऊँगी एक कप अपने लिए कॉफ़ी बनाने में, कॉफ़ी बनाने के लिए। नहाने के बाद जो है ना मुझे बहुत ज़्यादा <laughs> मन करता है कि मैं एक कप कॉफ़ी पी लूँ। तो बस यहाँ पे मैं अपने लिए अभी कॉफ़ी बना रही हूँ। और अब खाना जो है दोपहर का वो मुझे नहीं बनाना है, जैसे कि सुबह मैंने दाल बना ही दिया है और गर्मा गर्म मुझे चावल बनाना है जो मैं बाद में बनाऊंगी जब बेटा आएंगे। और उसके साथ मैं उसको अंडा का भुर्जी बना या आमलेट ऐसे कुछ बना के दे दूँगी। और मेरे लिए जो है पास में जब कॉफ़ी बना रही थी ना किचन में, जो मेरे पास वाली भाभी है वो आई थी, वो उन्होंने ना आज डोसा बनाई है, तो ये मुझे डोसा दे के गई है। तो ये ना मैं बाद में गर्म करके खा लूँगी। वो भी जानती है कि सुबह के टाइम में मैं हैवी नाश्ता नहीं करती हूँ, इसलिए उन्होंने अभी दोपहर को ही दिया है, मतलब अभी दोपहर ही बोल सकती हो, ग्यारह बजा है तो मतलब धूप इतना है ना, दोपहर जैसा ही लगता है। तो वो दे के गई हैं डोसा, जो मैं बाद में खा लूँगी गर्म करके। तो चेयर में ये कुछ कपड़े रखे हुए थे, कल के धुले हुए कपड़े। कॉफ़ी भी पी रही हूँ, साथ में ये कपड़े फोल्ड कर फोल्ड कर रही हूँ। इसको बस फोल्ड करके अभी अलमारी में रख दूँगी। और इसी के साथ मैं करने जा रही हूँ इस वाले व्लॉग को भी यहीं पे एंड, और मिलती हूँ आप लोगों से और एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और हो सके तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो जी चलिए मिलती हूँ और एक नए व्लॉग में।